PHYSIOLOGY OF HEARING का ये हम लोग सत्र जो है, इस सत्र में हम लोग ब्रेन के रिस्पॉन्स को समझने की कोशिश करेंगे, कैसे ब्रेन जो है वह ऑडिटरी सिस्टम को रिस्पॉन्स करता है। This is very important to understand. हम सब जानते हैं कि कान से जो नर्व ब्रेन तक जाता है, उस नर्व का ओरिजिन जो है वो होता है ऑडिटरी क्रैनियल नर्व से, ठीक है ना, जो कि एट्थ क्रैनियल नर्व। तो हम लोग सामान्य रूप में कहते हैं कि ये जो एट्थ क्रैनियल नर्व है, लाइक दिस वन, लिखते हैं इसको जैसे कि eighth cranial nerve. Eighth cranial nerve को हम लोग ऑडिटरी नर्व भी कहते हैं, भले इसका ऑडिटरी और इक्विलिब्रियम दोनों काम। यहां से जब नर्व इमर्ज करता है, ठीक है, यहां से ये जो नर्व इमर्ज किया, ये नर्व दो प्रकार के न्यूक्लियाई तक पहुंचता है, dorsal and ventral cochlear nuclei, dorsal and ventral cochlear nuclei, ठीक है। कॉक्लिया के बारे में हम सब लोग जानते हैं कि यही हियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसलिए जो डोर्सल वेंट्रल न्यूक्लियाई निकला यहाँ से, उसको लोगों ने कहा कि भाई इसे हम लोग कॉक्लियर न्यूक्लियाई कहेंगे, dorsal and ventral cochlear nuclei. यहां से जो नर्व है वो दो जगहों पर मूव करता है। अब आप देखें ये जो दो जगहें हैं उसमें पहला है इंफेरियर कॉलिकुली, ये ब्रेन का वो जगह है जो हियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और दूसरा जगह है that is called auditory cortex, auditory cortex. ये दो हिस्से हैं ब्रेन में जहां पर वहां से नर्व जो है वो पहुंचता है, एक यहां और एक यहां। बट ये जो पहुंचता है वो किस रास्ते से पहुंचता है, तो कहते हैं ये जो पहुंचता है वो via media geniculate body in the thalamus, medial geniculate body in the thalamus. मैं अभी डायग्राम भी दिखाऊंगा इसका, द थैलेमस। और ये जो भाई साहब हैं इनका वाया मीडिया क्या होता है, इनका वाया होता है inferior colliculi, inferior colliculi Hmm centre for auditory reflex, centre for auditory reflex, ये इनका है रास्ता। अब इंटरेस्टिंग हुआ कि इसके डायग्राम को देखें हम लोग, ताकि हमारे नॉलेज में और भी बातें घुस जाएं। अगर इस डायग्राम को आप देखें, इस डायग्राम में ये हमारा है कान का कौन सा हिस्सा, कॉक्लिया हिस्सा। यहां से साउंड वेव जो है वो जनरेट होगा और ब्रेन तक जाएगा। अब जब यहां से साउंड वेव जनरेट हुआ तो स्पाइरल गैंग्लियन, इसकी हमने डायग्राम में भी चर्चा कर रखी है, ये है स्पाइरल गैंग्लियन। स्पाइरल गैंग्लियन से जो नर्व है वो आगे बढ़ा, वहां मिला dorsal and ventral cochlear nuclei, जिसे हम लोग ये सब न्यूक्लियाई कह रहे हैं ना, ये डोर्सल वेंट्रल कॉक्लियर न्यूक्लियाई। यहां से जो नर्व है वो अब अलग-अलग स्टेशंस की ओर जा रहा है, ठीक है। आप देखिए मेडुला ऑब्लोंगाटा का रीजन है, एक नर्व इधर आया, फिर यहां से जुड़ते हुए ये कहाँ चला गया, मेडियल जेनिकुलेट बॉडी। यही सब अभी शब्द जो हम यूज कर रहे थे वो यही सब यूज कर रहे थे। ऑडिटरी कॉर्टेक्स पर अगर जाना है उसको भाया कौन सा रास्ता पकड़ना पड़ेगा, मेडियल जेनिकुलेट बॉडी। तो यहां से नर्व चला और चलकर पहुंचा यहां। दूसरा नर्व जो है वो यहां से चला, चलते हुए दोनों रास्ते में गया। एक रास्ता कहाँ चला गया, मेडियल जेनिकुलेट बॉडी में, और एक रास्ता चला गया थैलेमस में। फिर यहां से नर्व निकला और ये रास्ता चला गया थैलेमस में। तो मिलाकर है कि ये जो स्टेशन है, ये जो स्टेशन है डोर्सल कॉक्लियर रिफ्लेक्स, यहां से रास्ता दोनों तरफ जा रहा है, ठीक है, इस तरफ भी जा रहा है रास्ता और कुछ रास्ते थैलेमस की तरफ भी जा रहे हैं। अब जब अगले पॉइंट पर हम लोग आगे बढ़े तो अब यहाँ दिखता है क्या कि यहाँ जे-, जेनियल, मेडियल जेनिकुलेट बॉडी जो है, इससे ये, अ, जो कॉर्टेक्स है, इसे सुपीरियर टेम्पोरल गायरस कहते हैं, यहाँ पर पहुंच गया ये। और ये जो है इसे हम लोग कहते हैं, ये जो है वो ऑडिटरी कॉर्टेक्स। क्या है ये? ऑडिटरी कॉर्टेक्स यहाँ पहुंच गया। कुछ जो है जो नर्व यहां से निकला था और थैलेमस की तरफ मूव कर गया था, तो ये थैलेमस की तरफ यहां मूव करके आया, करेक्ट। ये और ये कहाँ चला गया, इंफीरियर कॉलिकुली रीजन में ये इंटर कर गया, जिसे हम लोग कह रहे हैं, देखिए इंफीरियर कॉलिकुली रीजन है ना, यहां से इंटर किया। अगर आप देखें तो साफ-साफ पता चलता है कि जो साउंड वेव जो कि कॉक्लिया से जनरेट कर रहा है, उसका बहुत तरीके से ब्रेन के अलग-अलग हिस्सों में बंटवारा किया जा रहा है। एक ऑडिटरी है, एक इंफीरियर कॉलिकुलर रीजन है, और यहाँ से फिर ये थैलेमस, थैलेमस का रीजन देख रहे हैं, मेडुला का रीजन देख रहे हैं, सेरेबेलम का रीजन है। तो मिलाकर यही जो है इसका एक डायग्राम है, समझना। अब इससे आगे हम लोग देख रहे हैं वर्निक एरिया। वर्निक एरिया जो है ये बड़ा यूनिक एक जगह है। हम्म, इसका क्या काम है, ठीक है ना। ये इसका जो कंसर्न है, कंसर्न, कंसर्न विद किससे कंसर्न है? The processing of auditory signals, the processing of auditory signals, hmm, auditory signals. भाई कैसा सिग्नल है, कड़ा सिग्नल है या सॉफ्ट सिग्नल है, म्यूजिक का सिग्नल है या फिर रैंडम सिग्नल है, चिड़ियों चिड़ियों की चनचनाहट है या फिर किसी क्रशर मशीन की खड़खड़ाहट है। ये प्रोसेस तो करना पड़ेगा। कैसे हम कोई गाना सुनते हैं अपना पसंदीदा, तो हम आंख बंद करके उसको आनंद लेते हैं, और वहीं सामने कोई बम फटाका फोड़ दे तो कांप जाते हैं, हिल जाते हैं, बोले अरे बाप रे ये क्या हो गया। हम्म, ये भी उसी तरह से प्रोसेसिंग ऑफ ऑडिटरी सिग्नल्स है, और ऑडिटरी सिग्नल्स किससे रिलेटेड होना चाहिए? Related to speech, related to the speech, बोली से जुड़ा हुआ जो सिग्नल्स आ रहा है उसको। हम्म, जैसे कि लैंग्वेज का प्रोसेसिंग, लैंग्वेज का प्रोसेसिंग क्या है भाई? हम हिंदी, इंग्लिश, मगही, संस्कृत, भोजपुरी, उर्दू, अरबी कुछ भी सीखते हैं, बोलते हैं उसे, तो लैंग्वेज प्रोसेसिंग भी होना चाहिए कि नहीं? तो कहा जाता है कि लैंग्वेज प्रोसेसिंग के दरमियान में भी वर्निक एरिया जो है वो काफी सक्रिय रहता है। हम्म, तो इसमें भी हम लोग लिखते हैं the left side, left side of the Wernicke area is more active, more active than the right side, है ना। दाहिने हिस्से से तुलना में बायां हिस्सा का तुलना, राइट साइड मोर एक्टिव, ज्यादा एक्टिव है। किस काम के लिए? During language processing.
During language processing कोई हमसे क्या कह रहा है ये हम पूरी तरह समझते हैं। जैसे मैं ही आपसे, आपसे बात कर रहा हूँ तो अभी आपका ये जो मेरे लैंग्वेज को समझने की जो प्रक्रिया है वर्निक सेंटर में लेफ्ट साइड में ज्यादा सक्रियता होती है, ठीक है। वहीं पर अगर हम बोले संगीत, मेलोडियस सॉन्ग, मेलोडी जिसे हम बोलते हैं बहुत प्यारा मधुर आवाज, हम्म, और मेलोडी एकदम सुंदर धुन, पिच एंड साउंड इंटेंसिटी, इन सब चीज के लिए इंटेंसिटी, साउंड का पिच कैसा है, साउंड की तीव्रता कैसी है, इन तीनों कार्यों के लिए हम्म राइट साइड जो होता है वर्निक एरिया का वो ज्यादा सक्रिय होता है। The right side of Wernicke area becomes more active, more active. तो ये एकदम साफ साफ बता रहा है कि अगर वर्निक एरिया में एक लेफ्ट साइड हो जाए, एक राइट साइड हो जाए, तो यहाँ पर हम संगीत की जो स्वर लहरियाँ हैं, म्यूजिक का जो धुन है, इसको हम खूब एंजॉय कर सकते हैं। जबकि बातों का जो चिट चैट, वो हमको क्या बोल रहा है उस पूरे प्रक्रिया को समझ पा रहे हैं। देखो क्या होता है ना, कई लोगों में ऐसे डिफेक्ट्स होते हैं कि जब आप उन्हें कुछ बोलेंगे ना वो समझ नहीं पाते हैं। मान लो हिंदी समझते हैं, हिंदी में उनसे बात कर रहे हैं, बट उनका ब्रेन प्रोसेस नहीं कर पाता, वो क्लियर नहीं हो पाते आप क्या कहते हैं उनसे। तो आपको, आप बोलते हैं कि क्या भाई सुनने में दिक्कत है, तो बोलते हैं कि नहीं सुनने में दिक्कत नहीं है, प्रोसेस नहीं हो पाता, हम बहुत जल्दी से समझ नहीं पाते। कुछ लोग होते हैं जो बहुत तेजी से बोलेंगे तो समझ जाएँगे सब कुछ, लेकिन कुछ लोग हैं कि जो बहुत तेजी से बोलिएगा तो नहीं समझ पाएँगे, बोलेंगे थोड़ा धीरे बोलो। जो कॉल सेंटर्स में लोग होते हैं वो एक ही बात को लगातार बोलते रहते हैं, तो वो इतनी तेजी से बातों को रखते हैं कि कई बार सामान्य लोग भी, हमारे साथ लोग भी समझ नहीं पाता। हम लोग क्या कहते हैं, भाई थोड़ा सा धीरे बोलो, हम्म, थोड़ा धीरे बोलो, हमारा जो व्रिंकल एरिया है उसका लेफ्ट साइड ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, आप इतनी तेजी से बात कर रहे हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक टर्म आता है ऑडिटरी प्लास्टिसिटी।
plasticity. Auditory plasticity क्या होता है? कहते हैं क्या कि जब कोई भी व्यक्ति, मान लो कि एक व्यक्ति सुन नहीं सकता है और एक व्यक्ति देख नहीं सकता है, ठीक है, यह एक व्यक्ति है, ये सुन नहीं सकता है, हम क्रॉस कहाँ लगा रहे हैं? कान पर। दूसरा एक व्यक्ति है, उसका कान तो ठीक है बट वो आँख से देख नहीं सकता है, मतलब आँख के ऊपर क्रॉस लगा दे रहे हैं। आप देखेंगे कि जो आँख से देख नहीं सकता है, इनकी ऑडिटरी प्लास्टिसिटी हाई होती, ऑडिटरी प्लास्टिसिटी हाई, ठीक है। और रिजल्ट क्या होता है? Can recognise, recognise different sounds, different sounds better than, than a normal person, a normal person. आप देखेंगे कि जो लोग आँखों से देख नहीं पाते हैं उनकी ऑडिटरी प्लास्टिसिटी इतनी तेज हो जाती है, तीव्र हो जाती है कि अगर आप, आपका पद, चिन्ह, पद चिन्ह नहीं, मतलब आपके फुट स्टेप से आपको पहचान जाएँगे। अरे आप, आप बोल रहे हैं, अच्छा उनसे फोन पर अगर बात करोगे आपकी आवाज से ही पहचान जाएँगे, क्योंकि उनको नंबर वंबर तो दिखता नहीं है, नंबर वंबर थोड़ा याद रहता है उनको, ठीक है। वो फोन लगाने के लिए किसी दूसरे को भी बोलेंगे या कोई दूसरा टेक्निक यूज करेंगे, लेकिन आप बोलेंगे उनको नमस्कार जी कैसे हैं आप, आपको तुरंत बोलेंगे अच्छा अरे भाई कहिए, कहिए आप कैसे हैं। जबकि सामान्य प्रक्रिया में हम बहुत लोगों की आवाज ऐसे नहीं पहचान सकते हैं। साथ ही साथ गाने वाने को बहुत जल्दी पिकअप करते हैं, ये तुरंत डिस्क्रिमिनेट कर देंगे ये उसकी आवाज है फलां। ये ऑडिटरी प्लास्टिसिटी। और ये ऑडिटरी प्लास्टिसिटी कैसे डेवलप होता है? वह इसी चीज से डेवलप होता है। अब सेकंड जो है यहाँ पर जिनके कान नहीं है, ठीक है ना, जो बचपन से ही डीफ है, डीफ, उनको क्या किया जाता है? उनको सिखाया जाता है पढ़ने, बोलने के लिए कुछ मशीनों के मदद से उन्हें साइन लैंग्वेज सिखाया जाता है, साइन लैंग्वेज।
इस लैंग्वेज से वो क्या करते हैं, ऑडिटरी प्लास्टिसिटी को इंक्रीज करते हैं, ठीक है, प्लास्टिसिटी को। और ऐसे लोग क्या होते हैं, आपके इशारों से चीजों को समझ लेते हैं। आप देखते होंगे कि जो लोग डीफ होते हैं, कान से दिव्यांग होते हैं, उनके लिए समाचार पढ़ी जाती है, उनके लिए टीचर्स होते हैं, हैं? तो वो टीचर्स कैसे होते हैं, वो हाथों का इशारा करते हैं चेहरे पर, और वो सभी को वो एक लैंग्वेज में कन्वर्ट करता हो व्यक्ति जो कान से सुन नहीं सकता, और वह हूबहू वही चीज समझता है जो सुनने वाले हम लोग भी समझते हैं। इस प्रकार से यह प्लास्टिसिटी जो है वो हम इन दोनों में देखते हैं। यही मुद्दे को हम आगे बढ़ाते हैं। जो म्यूजिशियंस होते हैं उसमें कॉर्टिकल प्लास्टिसिटी डेवलप करती है। कॉर्टिकल ऑडिटरी प्लास्टिसिटी का ही एक्सटेंशन है। कॉर्टिकल प्लास्टिसिटी क्या होता है कि ब्रेन का जो एरिया, ऑडिटरी एरिया होता है, उसका साइज बढ़ जाना, ठीक है। यहाँ क्या लिखते हैं, एक म्यूजिशियन का, हाँ, एक म्यूजिशियन का क्या बढ़ जाता है, auditory area, auditory area increase करता है, ठीक है। संगीतज्ञ जो लोग होते हैं, जो गाना गाते हैं, जो म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हैं, उनका जो ऑडिटरी एरिया होता है वो भी प्लास्टिसिटी शो करता है, और वो उनका, उनकी, उनकी जो नहीं, वो समझ जो है संगीत की, वो काफी बढ़ती है उससे। हम्म, क्या कहते हैं, they have, they have larger, बड़ा होता है क्या, सेरेबेलम, ब्रेन का निचले का हिस्सा है। हम्म, ये इनका दिमाग का सेरेबेलम ज्यादा बड़ा होता है, ठीक है, एक नॉर्मल तुलना, तुलना में। They have larger cerebellum than, than a non musician, जो लोग म्यूजिशियन नहीं होते। आप देखेंगे कि मान लो कि एक बांसुरी है, ठीक है, ये ऐसे करके बांसुरी है, और एक व्यक्ति उस बांसुरी को अपने होठों पर रखकर प्ले कर रहा है, ठीक है। आप देखेंगे तो अपना आँख बंद किए हुए और अपने होठों से उसे फूक रहा है। और इससे खूब बढ़िया स्वर लहरियाँ जो है वो वातावरण में निकल रही। खूब बढ़िया गाना आप लोग अगर पसंद करते हैं बांसुरी सुनना तो वो निकल रहा है। और उसके फिंगर्स जो हैं, जो हाथ के फिंगर्स हैं उसके, वो फिंगर्स इस पर सिस्टमैटिक तरीके से बंद होते हैं और खुलते हैं। ऐसा ही देखते हैं हम लोग, ठीक है ना। मैं भी प्ले करता हूँ तो मुझे भी पता है ये। अब वो उसका कान है, वो इस आवाज को सुन रहा है और ब्रेन तक पहुँचा रहा है। ब्रेन उस आवाज को सुन रहा है, अगले धुन को याद करता है और उस धुन के रिस्पॉन्स में क्या होता है, उसका ये फिंगर जो है वो अप डाउन करता है, ठीक है। ये इसको बोला जाता है कि कितना कोऑर्डिनेटेड है, कितना ज्यादा उसका उंगली जो है वह आ, मतलब बिना देखे फिंगर्स को प्ले कर रहा है। या फिर अगर एक गिटारिस्ट है, अगर आप गिटारिस्ट को देखेंगे, उस गिटारिस्ट के पास भी क्या होता है, ऐसी ही चीजें होती। वो स्ट्रिंग को लगातार प्ले कर रहा होता है बिना देखे हुए, बल्कि लोग गाते भी हैं। बांसुरी तो चूँकि मुँह को इन्वॉल्व रखता है इसलिए आप गा नहीं सकते हैं साथ में, लेकिन गिटारिस्ट क्या करता है, इस पर उंगलियाँ चला रहा है और गाना भी गा रहा है। एक हारमोनियम बजाने वाला भी क्या करता है, एक हारमोनियम को प्ले कर रहा है और साथ में गाना भी गा रहा है। तो आखिर ऐसा कैसे है कि जो सुन रहा है वो, इसलिए जो सिंगर लोग होते हैं ना, उनके गुरुजी बोलते हैं कि कान के मजबूत बनो तभी तुम समझ पाओगे चीजों को, क्योंकि उनकी जो कॉर्टिकल प्लास जो प्लास्टिसिटी होती है वो काफी हाई होती है और ऐसे लोगों का दिमाग बहुत ज्यादा संगीत के प्रति तीव्र होता है। इसलिए आप वो क्या बोलेंगे आपसे, अच्छा बोलो क्या सुनना चाहते हो, जी हम ये गाना सुनना चाहते हैं, तुरंत वो हारमोनियम पर, तुरंत गिटार पर, तुरंत फ्लूट पर वो बजा देंगे। तो दिमाग में आता है अरे बाबा ये साउंड को कैसे मैनेज कर लेते हैं, क्योंकि उनके पास ये प्लास्टिसिटी जो होती है वो काफी ज्यादा होती है। यह सीख कर भी बढ़ाया जा सकता है और गॉड गिफ्टेड भी होता है, दोनों काम होता है इसमें। देखिए hearing loss जो है इसको दो कैटेगरी में बांटा जाता है सामान्य प्रक्रिया में, दो कैटेगरी। एक को कहा जाता है sensory neural, sensory neural hearing loss, और दूसरे को कहा जाता है conductive hearing loss. Sensory neural का मतलब ही हो गया कि सेंसरी न्यूरल मतलब ब्रेन के उस हिस्से में जहाँ पर नर्व्स हैं वहाँ पर क्या हुआ है, ये बेसिकली इंटरनल ईयर से संबंधित है, internal ear and auditory cortex.
इन दोनों से संबंधित है। यहाँ ऐसे नहीं लिखना पड़ेगा, पूरा डिफेक्ट, डिफेक्ट्स, डिफेक्ट इन। और कंडक्टिव जो है वो क्या है? वो कंडक्शन से है। यहाँ क्या लिखते हैं? Defects in external and middle ear. External और मिडिल ईयर में अगर प्रॉब्लम हो तो कंडक्टिव hearing loss हो, ठीक है। सेंसोरी न्यूरल को हम लोग लिखते हैं S H L, sensory neural hearing loss, और कंडक्टिव को बोलते हैं C H L, conductive hearing loss. क्या कारण है? कई कारण है इसके, बहुत सारे कारण हैं। जैसे पहला कि अगर जो कॉक्लिया में हेयर सेल्स हैं उनका लॉस हो जाए, loss of cochlear hair cells, तो भी ये दिखेगा, inner hair cells, outer hair cells दोनों में से किसी का। Second, damage of cranial nerve 8, जो ऑडिटरी नर्व है अगर वो डैमेज है तो भी ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तीसरा, damage of central auditory pathway, damage of central auditory pathway, तब भी ये प्रॉब्लम होगा, ऑडिटरी पाथवे, ये इशू देखा जाएगा। चौथा क्या कारण हो सकता है? चौथा है कि यदि एंटीबायोटिक बहुत ज्यादा यूज हो रहा है, खासतौर पर use of aminoglycoside, aminoglycoside antibodies, antibodies, जैसे एग्जांपल हो गया स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, जेंटीमाइसिन, इस तरह का अगर मेडिसिन लगातार यूज करें तो ये क्या करता है? दे डैमेज, इसको डैमेज करता है आउटर हेयर सेल्स को, और इससे क्या होता है? परमानेंट, मतलब इस तरह का सेंसरी न्यूरल जो है, सेंसोरी न्यूरल जो है लॉस, वो देखा जाता है। इसके अलावा और क्या हो सकता है? इसके अलावा तो हो सकता है prolonged exposure to sound, uh, to noise, prolonged exposure to noise. अगर बहुत ज्यादा शोर में रहते हो तो ये सेंसोरी न्यूरल जो है डैमेज हो सकता है। दूसरा है कंडक्टिव। कंडक्टिव में क्या है?
कंडक्टिव में कि कान में बहुत वैक्स जमा हो जाए, ठीक है। पहला कि plugging of, plugging of wax, चूंकि हम सब जानते हैं कान में है wax gland, external ear tube में अगर बहुत जमा हो जाए, कान को ठीक से साफ ना किया जाए, प्रॉब्लम हो जाएगा। सेकेंड है otitis, otitis media. Otitis media मतलब क्या हो गया? मीडिया मतलब जो कान का जो वो हिस्सा है जहां पर इन्फ्लेमेशन हो जाए, that is called inflammation in outer ear. जो बाहरी हिस्सा है कान का ट्यूब है वो फूल जाए तो ये लॉस हो सकता है। तीसरा कहता है ओटिटिस एक्सटर्ना। एक्चुअली हम लगता है उल्टा लिख दिए हैं, ठीक है ना, इसको लिखना चाहिए हमें ओटिटिस एक्सटर्ना, और ये हो गया ओटिटिस मीडिया। ओटिटिस मीडिया में क्या हो गया? मिडिल ईयर में इन्फ्लेमेशन हो जाए, किसी भी प्रकार से इन्फ्लेमेशन इन मिडिल ईयर, तो भाई प्रॉब्लम हो जाएगा, सुनाई देना बंद हो जाएगा। इसके अलावा जो चौथा कारण है वो है ऑस्टोस्क्लेरोसिस। इसमें क्या होता है कि middle ear bone, middle ear bones are absorbed, क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब्ड हो गया एंड रिप्लेस्ड बाय, किसके द्वारा रिप्लेस कर दिया गया? स्क्लेरोटिक बोन्स। तो कान में जो बोन्स का काम था वही खत्म हो गया। अब आपका कान में जो बाहर से आवाज आ रहा है अंदर तक पहुंचेगा ही नहीं, और इसका रिजल्ट क्या होगा? खेल खत्म, सुनना बंद हो जाएगा। So this is very dangerous thing, इसलिए कान को बचा के रखना है, है ना। अब अगले, अगले टॉपिक में पढ़ेंगे कि कान के बचाव के लिए क्या-क्या मेडिकल हेल्प की जरूरत पड़ती है, कैसे कान के, अ, जो साउंड खराब है या नहीं है उसके बारे में कैसे पता चलता है।